शेहरों की बड़ी-बड़ी और एर कंडिशन दुकानों में लोगों की ये कतारें शॉपिंग के बाद बिलिंग के लिए अपनी बारी के इंतिजार की हैं बिलिंग के दौरान हर किसी से पूछा जाता है सर कैरी बैग लेंगे कई लोग बिना सोचे समझे ही हामिस से खिला देते हैं बिना ये जाने कि वो कैरी बैग जिसके लिए आपसे पांच रुपे से लेकर पचास रुपे तक बसूले जा रहे हैं वो आपको फ्री में मिलना चाहिए था लेकिन हर ग्रहक अपने अधिकारों से अंजान नहीं होता और यही ग्रहक इन कंपनियों पर भारी पड़ जाता है पंचकुला के सौरव कुमार भी बिग बाजार जैसे बड़े रिटेल स्टोर चेन के लिए ऐसे ही ग्रहक साबित हुए सौरव बिग बाजार खरीदारी के लिए गए थे पेमेंट काउंटर पर सौरव से कैरी बैक के लिए पूछा गया कैरी बैक के लिए सौरव से 18 रुपे मांगे गए जिसके बाद सौरव ने कैरी बैक के लिए पैसे देने से इनकार कर दिया सौरव ने इसकी शुकायत चंडीगर SCDRC में कर दी जिसके बाद कमिशन ने बिग बाजार पर 11,518 रुपे का जुर्माना लगा दिया कमिशन ने अपने आदेश में बिग बाजार को फटकार भी लगाई कमिशन ने कैरी बैग फ्री में न देने को सेवा में कमी करा दिया कैरी बैग के मामले में कंजूमर कमिशन क्या कहता है और ग्राग के तौर पर आपके क्या अधिकार है चलिए वो भी आपको बता देते है दुकानदार या रीटेलर कैरी बैक के पैसे नहीं मांग सकता ग्राक को पेपर बैक के पैसे देने के लिए मजबूर करना खलत है ये कमपनी की खराब सर्विस को दिखाता है पेपर कैरी बैक कमपनी को मुफ्त देना चाहिए सुविधा के लिहाद से ग्राक को बैक देना चाहिए बैक के पैसे लेना सेवा में कमी और unfair trade practice माना जाएगा हालकि ये कोई पहला मामला नहीं है बड़ी-बड़ी कंपनियों ने ग्राकों से कैरी बैक के लिए पैसे मांगे हो तो अगली बार अगर आप से कोई कैरी बैक के पैसे मांगे तो उसे इन कंपनियों के बारे में जरूर बता दीजिएगा और कैरी बैक के पैसे मांगने का अंजाम भी समझा दीजिएगा क्योंकि ये पांच या दस रुपे के बैक का सवाल नहीं है बलकि आपकी जागरुकता का सवाल नहीं है प्योरो रिपोर्ट जी मीडिया